सोने का अंडा देने वाली हंस। एक बार की बात है, एक गांव में एक गरीब किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था। एक दिन किसान ने यह सोचकर एक बत्ती खरीदी कि वह अंडे देगी जिसे वह खा सकेगा और शेष को बेच देगा। वह हंस को घर ले गया और अंडे देने के लिए उसके लिए एक घोंसला बनाया। अगले दिन सुबह किसान घोंसले में गया यह देखने के लिए कि क्या हंस ने अंडे दिए हैं। उसके आश्चर्य करने के लिए हंस ने सोने का अंडा दिया था। किसान ने शहर में जाकर सोने के अंडे को अच्छे दाम में बेच दिया। हंस रोज सोने का अंडा देने लगी। किसान ने उन अंडों को बेच दिया और अच्छी किस्मत बना ली। जैसे जैसे किसान सोना बेचकर अमीर और अमीर होता गया, वह और भी लालची होता गया। एक दिन जब किसान और उसकी पत्नी बात कर रहे थे तो उसकी पत्नी ने कहा, अगर हम सभी अंडे प्राप्त कर सकते हैं जो हंस के अंदर है, तो हम तेजी से अमीर हो सकते हैं। आप सही कह रहे हैं, किसान ने कहा, हमें हर दिन अंडे देने के लिए हंस का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। इसलिए दंपति ने हंस को काटने का फैसला किया और एक ही बार में हंस के अंदर सोने की खान प्राप्त कर ली। अगले दिन वे घोंसले में गए और हंस को मार डाला और उसे केवल यह पता लगाने के लिए खोल दिया कि वह हर दूसरे हंस की तरह ही थी। उसके अंदर कोई सोने का अंडा नहीं था। अब किसान और उसकी पत्नी की बत्तखें खो चुकी थी और उन्हें फिर कभी सोने के अंडे नहीं मिलेंगे। कहानी की नीति: बहुत अधिक लालच हमेशा बड़े नुकसान की ओर ले जाता है।